नमस्कार दोस्तों, अगर यदि आप रेलवे के किसी भी तरह की परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं तो आपके लिए ये वीडियो जो है बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। यानी कि यदि आप NTPC, group D, लोको पायलट या फिर टेक्नीशियन किसी भी क्षेत्र में रेलवे की तैयारी कर रहे हैं तो उन सारे प्रश्नों को, उन सारे यानी कि परीक्षाओं के लिए जो प्रश्न पूछे जाते हैं, जनरली 75 प्रश्न रेलवे से प्रश्न पूछे जाते हैं और ये 75 प्रश्न में ही परीक्षा में बार बार रिपीट किए जाते हैं। इस वीडियो में हम लोग जो है सिर्फ रेलवे से संबंधित, जैसे कि भारत में रेल का आरंभ जो है किस वर्ष हुआ, स्थापना रेलवे बोर्ड का कब किया गया, किस किस सन में यहाँ के, यानी कि इस तरह के जो प्रश्न होते हैं कि रेलवे के जो है डब्बा कहाँ बनते हैं, इंजन कहाँ बनते हैं, नैरो गेज क्या होता है, इन सारे प्रश्नों को हम लोग यहाँ पर जानने का प्रयास करेंगे। और ये हमारा वीडियो नंबर वन है। पचहत्तर प्रश्न में से हमने इसको दो पार्ट में बांट दिया है, क्योंकि यदि पचहत्तर प्रश्न आप एक में देखेंगे तो बहुत लंबा वीडियो हो जाता है। ठीक है, तो आप वीडियो के अंत तक बने रहिए यदि आपको रेलवे स्पेशल क्विज के बारे में जानना है, प्रश्न को जानना है तो। ठीक है, तो चलिए हम लोग शुरू कर लेते हैं पहला प्रश्न से। ठीक है, इस वीडियो में हम लोग जो है टोटल यानी कि थर्टी फाइव प्रश्न, पैंतीस प्रश्न को करेंगे, बाकी के बचे जो प्रश्न रहेंगे हम लोग नेक्स्ट वीडियो में करेंगे। तो हम लोग स्टार्ट कर लेते हैं। देखिए पहला प्रश्न से क्या है कि भारत में रेल का आरंभ किस सन में हुआ था, यानी कि भारत में जो रेल का जो आरंभ हुआ वो किस वर्ष में हुआ। ऑप्शन ए उन्नीस सौ तिरपन, अठारह सौ तिरपन, अठारह सौ पंचानवे या फिर अठारह सौ अंठावन। तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, सन अठारह सौ तिरपन में भारत में रेल का आरंभ हुआ, प्रारंभ हुआ। अगला प्रश्न है, भारतीय रेल का राष्ट्रीयकरण कब हुआ था? इसका राइट आंसर ऑप्शन ये हो जाएगा सन 1950 में भारतीय रेल का राष्ट्रीयकरण हुआ था। आपका जो अगला प्रश्न है, भारत में सबसे लंबी दूरी तय करने वाली रेलगाड़ी जो है वो कौन सी है? सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन सी विवेक एक्सप्रेस। भारत में सबसे लंबी दूरी तय करने वाली रेलगाड़ी जो है उसका नाम है विवेक एक्सप्रेस। ठीक है, अगर यदि दोस्तों आपने हमारा चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा, पास में जो ये बेल आइकन बन के आता है इसके ऊपर भी जरूर जरूर क्लिक कर लीजिएगा, ताकि हमारा कोई नया वीडियो आवे तो सबसे पहले नोटिफिकेशन आपके स्क्रीन पे दिखे और आप वहां से आसानी से किसी भी वीडियो को देख सकते हैं जो बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट रहता है। आपका अगला प्रश्न है, भारत में सबसे तेज चलने वाली गाड़ी कौन सी है? सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन ए शताब्दी एक्सप्रेस। भारत में सबसे तेज चलने वाली जो रेलगाड़ी है वो आपका शताब्दी एक्सप्रेस है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है, रेल इंजन के आविष्कारक कौन है? सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन सी जॉर्ज स्टीफेंसन। ठीक है, ये जो है रेल इंजन के आविष्कारक हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है, रेलवे बोर्ड की स्थापना कब की गई थी? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी सन 1905 ईस्वी में रेलवे बोर्ड की स्थापना की गई थी।
सात नंबर प्रश्न है, भारत की प्रथम रेलगाड़ी द्वारा कितनी दूरी तय की गई? यानी कि भारत में प्रथम बार जो रेलगाड़ी चली उसने कितनी दूरी को तय करा था, ठीक है। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी चौंतीस किलोमीटर। भारत में जब पहला बार रेलगाड़ी चली तो इसकी दूरी तय की गई थी। और ये इंपॉर्टेंट प्रश्न है, बार बार आपको रिपीट प्रश्न मिलेंगे। अगर यदि आप Group D का सेट मारते होंगे क्वेश्चन बैंक से तो वहाँ पर भी आपको ये प्रश्न जो है बार बार देखने के लिए मिल जाएंगे। और ये सारे प्रश्न इंपॉर्टेंट है, ये पचहत्तर प्रश्न जो है ना ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इसलिए वीडियो के अंत तक आप बने ही रहिएगा, ठीक है, ताकि अगर यदि परीक्षा में प्रश्न आवे तो आप उसको आसानी से क्लिक कर सकते हैं। आठ नंबर प्रश्न है, भारत में पहली बार मेट्रो रेल सेवा किस नगर में आरंभ की गई? तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए कोलकाता में। कोलकाता में जो है भारत में पहली बार मेट्रो रेल सेवा जो है आरंभ किया गया था, ठीक है। अच्छा, यहाँ पे मेट्रो से संबंधित आपको एक प्रश्न और पूछा जा सकता है कि सबसे पहले भूमिगत जो मेट्रो रेल चलने वाला था, जो रेल रेल चला वो कहाँ पर? वो कोलकाता में चला, ठीक है। भूमिगत मेट्रो कोलकाता में ही स्थित है, जो ज़मीन के अंदर चलती है। आपका अगला प्रश्न है, सबसे लंबी रेलवे प्लेटफार्म जो है वो कहाँ पर स्थित है? राइट आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन डी गोरखपुर में। सबसे लंबी जो है रेलवे प्लेटफार्म भारत की वो गोरखपुर में स्थित है। अगला प्रश्न है, भारत के किस राज्य में रेलवे लाइन नहीं है? तो ऐसा भी हमारा भारत का राज्य है जहाँ पे रेलवे लाइन नहीं है, वो आपका हो जाएगा सही उत्तर मेघालय। मेघालय जो है यहाँ पर रेलवे लाइन अभी तक बिछाया नहीं गया है। अगला प्रश्न आपका है, स्वतंत्र भारत का पहला रेल बजट किन्होंने प्रस्तुत किया था? तो देखिए, जब भारत स्वतंत्र हुआ और पहला जो रेल बजट जो प्रस्तुत किया गया वो प्रस्तुत किया गया था जॉन मथाई के द्वारा। सही उत्तर ऑप्शन सी हो जाएगा। जॉन मथाई ऐसे व्यक्ति थे जो स्वतंत्र भारत का पहला रेल बजट प्रस्तुत किया था, ठीक है। बारह नंबर प्रश्न है, भारतीय रेल का स्लोगन जो है वो क्या है? तो इसका राइट आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन ये राष्ट्र की जीवन रेखा। भारतीय रेल का स्लोगन है, ठीक है। क्या है? राष्ट्र की जीवन रेखा जो है भारतीय रेल का स्लोगन है। अगला प्रश्न आपका है, भारतीय रेलवे का रेल लाइन की लंबाई की दृष्टि से विश्व में कौन सा स्थान है? यानी कि जो हमारा भारत है, हमारे जो यहाँ पे पटरियाँ जो बिछाई गई है, जो रेल लाइन बिछाई गई है, उसके दृष्टि से विश्व में कौन सा स्थान रखता है लंबाई के मामले में? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी चौथा। पूरे विश्व में चौथा स्थान है भारतीय रेलवे का रेल लाइन के मामले में, दूरी के मामले में। चौदह नंबर प्रश्न है, भारत में रेल लाइन बिछाने का श्रेय किसे प्राप्त है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी लॉर्ड डलहौजी को इसका श्रेय जाता है भारत में रेल लाइन बिछाने का। किसको? लॉर्ड डलहौजी को। ऑप्शन बी सही हो जाएगा।
अगला प्रश्न है, भारत में सबसे पहली ट्रेन कहाँ पर चली थी? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ये, मुंबई में भारत में सबसे पहली ट्रेन चली थी। कितने दूरी की तय करा था इसने? तो चौंतीस किलोमीटर, ठीक है। कहाँ पर? मुंबई में। चैनल को सब्सक्राइब कर लिए होंगे, अभी बताने की आवश्यकता नहीं है। सोलह नंबर प्रश्न देखिए, भारत में सबसे पहली ट्रेन कब चली थी? ये इंपॉर्टेंट प्रश्न है, ठीक है। अठारह सौ तिरपन को अभी हम लोगों ने एक या दो नंबर प्रश्न में देखा था कि अठारह सौ तिरपन में चला था, ठीक है। तो इसका जो राइट एग्जैक्ट डेट आपको पूछा जा रहा है इस प्रश्न में, ठीक है, कि सबसे पहली ट्रेन जो चली थी वो कब चली थी? तो राइट आंसर बी हो जाएगा, सोलह अप्रैल अठारह सौ तिरपन ईस्वी को भारत में पहली ट्रेन चलाई गई थी। रेलवे बजट को सामान्य बजट से किस वर्ष अलग किया गया? देखिए रेलवे का जो बजट आता है ना, वो यानी कि सामान्य बजट से इसको जो है रेलवे बजट को जो है सामान्य बजट से अलग कर दिया गया था। और इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, उन्नीस सौ चौबीस ईस्वी में जो है रेलवे का अपना बजट आना चालू हो गया था। कब? उन्नीस सौ चौबीस ईस्वी से। अगला प्रश्न आपका है, भारत का सबसे बड़ा सार्वजनिक उपक्रम कौन सा है? तो देखिए भारत का सबसे बड़ा जो सार्वजनिक यानी कि जो सरकारी क्षेत्र है वो आपका है भारतीय रेल। ऑप्शन बी यहाँ पर सही उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न है, भारतीय रेल नेटवर्क का विश्व में कौन सा स्थान है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, चौथा स्थान है भारतीय रेल नेटवर्क का विश्व में, ठीक है। देखिए एक ही प्रश्न को पहले क्या पूछा गया कि रेलवे लाइन के मामले में भारत का कौन सा स्थान है, चौथा। और यहाँ पे वही प्रश्न क्या रिपीट किया है कि भारतीय रेल नेटवर्क का विश्व में कौन सा स्थान है, तो इसका भी वही आंसर हो जाएगा, चौथा स्थान है भारतीय रेल का। अगला प्रश्न है बीस नंबर, भारतीय रेल नेटवर्क का एशिया में कौन सा स्थान है? ये देखिए इंपॉर्टेंट प्रश्न है, वो पहले विश्व में पूछ रहा था, अब एशिया में लेकर के आ गया है और आपको इसको भी याद रखना है। तो देखिए एशिया में जो है इसका जो स्थान है दूसरा स्थान है, ठीक है, पूरे एशिया में भारतीय रेल का दूसरा स्थान है। अगला प्रश्न है, विश्व में प्रथम रेल कब चली थी? तो देखिए पूरे विश्व में अभी हम लोगों ने अठारह सौ तिरपन जो देखा था वो कहाँ का था, वो इंडिया का था। लेकिन अगर यदि विश्व की बात किया जाए तो विश्व में चला था अठारह सौ पच्चीस ईस्वी में रेल, ठीक है। और ये प्रश्न इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखिएगा। बाईस नंबर प्रश्न है, भारत के किस राज्य में रेल लाइन सबसे अधिक है? और इसका जो सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन ये हो जाएगा उत्तर प्रदेश। भारत में सबसे अधिक जो रेल लाइन है वो उत्तर प्रदेश में है। अगला प्रश्न है, पूर्व सेंट्रल रेलवे जोन का मुख्यालय कहाँ पर स्थित है? तो इसका जो राइट आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन ये हो जाएगा हाजीपुर में पूर्व सेंट्रल रेलवे जोन का मुख्यालय है। आपका अगला प्रश्न हो जाएगा, अब तक काम में आने वाला विश्व का सबसे पुराना भाप इंजन कौन सा है? ठीक है, तो देखिए इसका जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ये हो जाएगा फेरी क्वीन जो है सबसे पुराना भाप इंजन है जिसका प्रयोग किया जा रहा था।
अगला प्रश्न है 25 नंबर प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन सी रेलगाड़ी देश की सबसे लंबे रेल मार्ग पर चलती है? यानी कि भारत का जो है ऐसा कौन सी रेलगाड़ी है जो सबसे लंबे रेल मार्ग यानी कि सबसे अधिक दूरी तय करती है? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, जम्मू कन्याकुमारी एक्सप्रेस जो है सबसे लंबे रेल मार्ग पर चलती है। सही उत्तर ऑप्शन ए के साथ चला जाएगा। 26 नंबर प्रश्न देखिए, निम्नलिखित में से कौन सी जगह रेल सामग्री नहीं बनाई जाती है? Option A Varanasi, option B Mumbai, option C Chennai या फिर ऑप्शन डी कपूरथला। तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी मुंबई जो है, यहाँ पर क्या है कि रेल सामग्री जो नहीं बनाई जाती है, बाकी वाराणसी, चेन्नई और कपूरथला, इनमें क्या है कि रेल में जो प्रयोग होते हैं, इंजन हो गया, बॉडी हो गया, चक्का हो गया, धुरी हो गया, इन सारे चीज़ों का जो पे यहाँ पे निर्माण किया जाता है, लेकिन मुंबई में ऐसा कुछ भी नहीं है। सत्ताईस नंबर प्रश्न है, निम्नलिखित में से कहाँ रेलवे मुख्यालय नहीं है? इसके लिए हम लोगों को ऑप्शन देखना पड़ेगा। Option A Hubli, option B Ahmedabad, option C Bilaspur या फिर option D Hajipur. Right answer option B के साथ चला जाएगा, अहमदाबाद जो है यहाँ पर रेलवे मुख्यालय नहीं है। अट्ठाईस नंबर प्रश्न है, पूर्व रेलवे के बंटवारे के पश्चात हाजीपुर के आंचलिक कार्यालय का नाम क्या हुआ? तो देखिए इसका राइट आंसर जो आपका चला जाएगा ऑप्शन डी के साथ चला जाएगा, पूर्व मध्य रेलवे। ठीक है, वहीं पे प्रश्न पूछा जा रहा है कि पूर्व रेलवे के बंटवारे के पश्चात, जब पूर्व रेलवे का बंटवारा हो गया तो हजारीबाग आंचलिक कार्यालय का नाम, यहाँ पे हाजीपुर आंचलिक कार्यालय का नाम जो रखा गया पूर्व मध्य रेलवे रखा गया। 29 नंबर प्रश्न है, वृंदावन एक्सप्रेस किसके बीच चलती है? तो इसका राइट आंसर जो आपका हो जाएगा ऑप्शन सी हो जाएगा, चेन्नई और बेंगलोर के बीच में चलती है वृंदावन एक्सप्रेस। तीस नंबर प्रश्न है, पहिए और एक्सिल बनाने वाली रेलवे यूनिट कहाँ पर अवस्थित है? राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ये बंगलोर में पहिए और एक्सिल बनाने वाली रेलवे यूनिट जो है अवस्थित है। सही उत्तर ऑप्शन ये हो जाएगा बंगलोर में। अगला जो आपका प्रश्न है, देश में माल परिवहन के लिए निम्नांकित में से कौन सबसे बड़े माध्यम के रूप में प्रयुक्त होता है? पूरे देश में जो सबसे अधिक जो माल परिवहन होता है वो हमारा रेल के द्वारा किया जाता है, रेलवे के द्वारा। कोयला ले जाना है तो रेलवे में जाएगा, लोहा ले जाना है तो रेलवे में जाएगा। यानी कि किसी भी तरह की माल को जो है यहाँ से वहाँ ले जाने के लिए सबसे अधिक प्रयुक्त जो होता है वो हमारा रेलवे का प्रयोग किया जाता है। ठीक है, अगला प्रश्न है, भारत में प्रथम विद्युत ट्रेन कब चली थी? ये देखिए इंपॉर्टेंट प्रश्न है। पहले भाप से चला, फिर कोयला से चला, फिर डीजल से चला, उसके बाद क्या है विद्युत से चलना चालू हो गया। और ये जो चला था हमारा राइट आंसर हो जाएगा इसका ऑप्शन ये 1925 ईस्वी में प्रथम बार विद्युत ट्रेन चलाई गई थी। तैंतीस नंबर प्रश्न है, भारत और पाकिस्तान के बीच चलने वाली रेलगाड़ी का नाम क्या है? तो देखिए भारत और पाकिस्तान के बीच जो रेलगाड़ी चलती है उसका नाम आपका हो जाएगा समझौता एक्सप्रेस, ऑप्शन डी यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा।
रेलवे का जोन मुख्यालय हाजीपुर स्थित है कहाँ पर? तो देखिए रेलवे का जो एक जोन या फिर मुख्यालय जो हाजीपुर है ये हमारा स्थित है बिहार में। कहाँ पर? सही उत्तर हो जाएगा बिहार में रेलवे मुख्यालय हाजीपुर स्थित है। और हमारा जो अगला प्रश्न है, और इस वीडियो का पार्ट वन का अंतिम प्रश्न भी है, पार्ट बी हम लोग भी अगला बार देखेंगे। तो ये हमारा क्या है कि रेल मंत्रालय ने विलेज वन व्हील्स नामक परियोजना शुरू करने की घोषणा किस वर्ष की थी? तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ये 2004 ईस्वी में, ठीक है। और इस वीडियो इसी वीडियो के अंतिम में आपको जो है जब नेक्स्ट वीडियो आएगा उसका लिंक भी मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, वहाँ पर आप जो है इसका पार्ट टू भी देख लीजिएगा। तो उम्मीद करते हैं कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। पसंद आए तो लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए सेकेंड वीडियो देखने के लिए। तो इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं फिर किसी दूसरे वीडियो में, तब तक के लिए बाय। देखते रहिए हमारा यूट्यूब चैनल gkwithrk। Thank you.